Tunisha Sharma के परिवार के आरोपों पर Sheezan Khan के परिवार वालों ने पलटवार किया। 4 दिन पहले तुनिषा की मां ने शीज़ान पर उनकी बेटी पर धर्म परिवर्तन का दबाव बनाने समेत कई आरोप लगाए थे, जिनका जवाब देने के लिए आरोपी Sheezan Khan की मां और दोनों बहनों ने मिलकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और तुनिषा की मां वनीता शर्मा के सभी आरोपों को खारिज कर दिया।
रिलीजन बहुत पर्सनल होता है और हम किसी को कभी फोर्स नहीं कर सकते हैं, ना ही करेंगे।
शीज़ान की मां ने वनीता शर्मा के उस आरोप पर भी पलटवार किया जिसमें उन्होंने आरोपी शीज़ान पर तुनिषा को थप्पड़ मारने का आरोप लगाया था।
उन्होंने मुझसे क्यों नहीं कहा? वो इंतजार कर रही थी कि टुनिशा कुछ ऐसा स्टेप उठाए।
इस दौरान शीज़ान के परिवार वालों ने अपने दावों को साबित करने के लिए कुछ स्क्रीनशॉट और तस्वीरें भी सबके सामने रखी और तुनिषा का शीज़ान की मां को भेजा एक वॉइस नोट भी शेयर किया। साथ ही उन्होंने वनीता शर्मा पर तुनिषा को बंदिशों में रखने का आरोप लगाया और जो वॉइस नोट सबके सामने रखा उसमें तुनिषा की आवाज सुनाई दी। शीज़ान के घर वालों का दावा है कि ये वॉइस नोट तुनिषा ने उनकी मां को भेजा था।
आप मेरे लिए बहुत मायने रखते हो अम्मा, बहुत ज़्यादा। आपको आप जानते भी नहीं हो, इसलिए आपसे हर बात शेयर करने का मन करता है।
इस वॉइस नोट के जरिए आरोपी शीज़ान के घर वालों ने तुनिषा और अपनी मां के बीच करीबी दिखाने की कोशिश की। उधर सांता बने यूक्रेन के एक फाइटर जेट के पायलट ने रूस के कुछ ठिकानों को अपने निशाने पर ले लिया, जिसका वीडियो यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय की तरफ से इंस्टाग्राम पर शेयर किया गया, जिसमें यूक्रेन की वायुसेना के MiG-29 fighter jet को एक पायलट सांता के लिबास में उड़ाता दिखा। वीडियो में वो रूस के कुछ ठिकानों पर मिसाइल हमला करता नजर आया। यूक्रेन ने दावा किया कि सांता बने उसके पायलट ने हवा से जमीन पर मार करने वाली अमेरिका की दो AGM-88 harm मिसाइलों को रूसी ठिकानों पर दागा, जिसके बाद वहां से धुआं उठता भी दिखाई दिया। यूक्रेन ने दावा किया कि ये फाइटर जेट दो AGM-88 harm मिसाइलों के अलावा कम दूरी पर मौजूद दुश्मन पर हमला बोलने वाली दो R-73 मिसाइलों से भी लैस था, जो हवा में ही दुश्मन को मार गिराने की काबिलियत रखती हैं। इधर चंडीगढ़ के कंसल में जिंदा बम मिलने से सनसनी मच गई। बम पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान के घर से महज 2 किलोमीटर की दूरी पर मिला, जिसकी खबर मिलते ही पुलिस ने उसे अपने कब्जे में ले लिया और पूरे इलाके को सील कर दिया।
चेक किया तो it was a shell, it is a live shell.
जिस आम के बगीचे में जिंदा बम मिला वहां से पंजाब के सीएम भगवंत मान के हेलीपैड की दूरी 1 किलोमीटर जबकि उनके घर की दूरी 2 किलोमीटर है। प्रशासन ने पंजाब सीएम के घर के नजदीक जिंदा बम मिलने की सूचना सेना को भी दे दी ताकि वो बम को अपने कब्जे में लेकर डिफ्यूज कर सके। इस बीच पुतिन ने बिना कुछ किए ही यूरोप को पटकनी दे दी। इस बार रूस के दोस्त चीन ने पश्चिम एशिया के देश कतर के साथ दुनिया की सबसे लंबी गैस डील करके पूरे यूरोप को टेंशन दे डाली। जर्मनी जैसे यूरोप के बड़े देश कतर से गैस खरीदने के लिए जोर लगा रहे थे, लेकिन चीन ने उन्हें पछाड़ दिया और कतर के साथ LNG यानी लिक्विफाइड नेचुरल गैस की डील कर ली, जिसने जंग में रूस के खिलाफ यूरोप को ऐसा करारा झटका दिया कि एक तरह से पुतिन ने यूरोप पर बम भी गिरा दिया, लेकिन उसकी आवाज तक नहीं हुई। ऐसा इसलिए क्योंकि चीन की डील ने यूरोप की उम्मीदों को कुचल दिया। पूरा यूरोप रूस की गैस से पिंड छुड़ाने के लिए हाथ पैर मार रहा है। यूरोप अपनी जरूरत की 40% गैस पाइपलाइनों के जरिए रूस से खरीदता था। अब इतनी गैस को रिप्लेस करने के लिए एक ही विकल्प देखा जा रहा था, वो ये कि खाड़ी देशों से समंदर के रास्ते गैस मंगाई जाए।